नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं पटना की फटाफट ग्यारह खबरों को। Bihar को startup की राजधानी बनाएंगे Shahnawaz. Bihar के उद्योग मंत्री Shahnawaz Hussain ने Bihar में उद्योग जगत को चमकाने का संकल्प लिया है। यही कारण भी है कि मौका चाहे कोई भी हो, Shahnawaz Hussain Bihar को चमकाने की कोशिश में लगे रहते हैं। इसी कड़ी में Bihar की राजधानी पटना के Gyan Bhawan में startup कॉन्क्लेव 2022 कार्यक्रम के दौरान Bihar के उद्योग मंत्री Shahnawaz Hussain ने कहा कि Bihar को startup की राजधानी बनाएंगे। Bihar के युवा अब Bihar में ही आकर startup स्थापित करेंगे। Ease of doing business, single window clearance समेत Bihar में startup और उद्योग की स्थापना के लिए शानदार ecosystem बनाने के लिए लगातार कोशिश हो रही है और इसमें बहुत जल्द अच्छी प्रगति देखने को मिलेगी। Holi पर Bihar आने जाने वाले रेल यात्रियों के लिए खुशखबरी। अगर आप भी Holi के मौके पर घर आने की सोच रहे हैं तो आपके लिए राहत की खबर है। रेलवे ने Holi के अवसर पर यात्रियों की सुविधाओं के मद्देनजर लोकमान्य तिलक टर्मिनल से दानापुर और दुर्ग से पटना के लिए स्पेशल ट्रेनों का परिचालन करने की घोषणा की है, जिसमें ही Lokmanya Tilak special train Durg Patna, Durg Holi festival special Durg Patna, Durg Holi festival express special Patna Anand Vihar, Patna superfast express special, Jaynagar Lokmanya Tilak Jaynagar express special और Gaya New Delhi Gaya superfast express special का नाम शामिल है। Jayaprabha Medanta Hospital में चेस्ट सर्जरी सेवाओं का शुभारंभ। शनिवार का दिन पटना वासियों के लिए बेहद ही खास रहा, जब मेदांता अस्पताल में चेस्ट सर्जरी सेवाओं की शुरुआत कर दी गई। राहत की बात यह है कि Bihar के मरीजों को अब चेस्ट सर्जरी के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे मरीज का इलाज अब राज्य के अंदर ही हो सकेगा। मरीजों को विश्व स्तरीय स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने के उद्देश्य से मेदांता अस्पताल ने पटना में चेस्ट सर्जरी की सेवाओं का शुभारंभ किया है। पटना के Jayaprabha Medanta Hospital द्वारा इसकी घोषणा की गई है। पटना में Holi से पहले भारी मात्रा में शराब बरामद। राजधानी पटना में शराब तस्करों का एक के बाद एक खुलासा हो रहा है, जिसमें अब तक पुलिस को कई सफलताएं मिली है। वहीं बीते दिन Holi से पहले मसौढ़ी के धनरुआ पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी। शराब माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई करते हुए पुलिस ने भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब बरामद की। धनरुआ पुलिस में चौदह सौ अड़तालीस लीटर शराब और आठ वाहन को जब्त किया गया। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि थाना क्षेत्र के ससौना गांव में शराब माफियाओं के द्वारा शराब की एक बड़ी खेप लाई गई है, जिसके बाद पुलिस ने उक्त सूचना वाले स्थान पर छापेमारी की। छापेमारी के क्रम में ससौना गांव के बगीचे से पुलिस ने आठ वाहन को जब्त भी कर लिया। पटना के अशोक राजपथ में मेट्रो रेल का काम शुरू। पटना वासियों को जल्द ही रेलवे की सौगात मिलने वाली है, क्योंकि मेट्रो निर्माण का काम अब धीरे धीरे रफ्तार पकड़ने लगा है। मिली जानकारी के अनुसार मलाही पकड़ी से न्यू आईएसबीटी रूट तक प्रायोरिटी कॉरिडोर का काम चल रहा है। वहीं अब अशोक राजपथ पर भी मेट्रो का काम शुरू कर दिया गया है। कॉरिडोर दो के अंतर्गत गांधी मैदान और पटना विश्वविद्यालय के आसपास अशोक राजपथ पर patna metro के लिए घेराबंदी की जा रही है। इन जगहों पर पहले मिट्टी की जांच और फिर डिजिटल सर्वे का काम होगा। उम्मीद है कि इसके बाद जल्द ही स्टेशन के लिए पिलर का काम शुरू होगा। एथलेटिक्स और कराटे की पटना टीम हुई रवाना। बीते दिन राज्य स्तरीय विद्यालय एथलेटिक्स बालिका एवं कराटे बालक खेल प्रतियोगिता हेतु पटना जिला की टीम सहरसा और खगड़िया के लिए रवाना हुई। मिली जानकारी के अनुसार सहरसा में आयोजित होने वाली राज्य स्तरीय विद्यालय एथलेटिक्स बालिका खेल प्रतियोगिता के लिए पटना जिला अंडर 14, 17 और 19 बालिका दल और खगड़िया में आयोजित होने वाले राज्य स्तरीय विद्यालय कराटे बालक खेल प्रतियोगिता के लिए पटना जिला अंडर 14, 17 और 19 बालक दल रवाना हुई। पटना जिला दल की घोषणा जिला खेल पदाधिकारी संजय कुमार ने की और जीत की शुभकामनाएं दी। राजधानी पटना में नहीं मिला कोरोना का एक भी मरीज। Bihar की राजधानी पटना में कोविड 19 के मामलों की संख्या में गिरावट जारी है। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 14 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या छियानवे पर पहुंच गई है। वहीं राजधानी पटना की बात करें तो बीते दिन के पिछले 24 घंटे में शून्य मामलों की पुष्टि हुई है। देरी से पटना पहुंच रही है Bihar की ट्रेनें। कोरोना के मामलों में आ रही गिरावट के बाद अब भी सभी ट्रेनें चलने लगी है। आलम कुछ यूं है कि लगभग सभी ट्रेनों के परिचालन से एक बार फिर से रेलवे ट्रैक पर लोड बढ़ गया है। दूसरी तरफ Holi के त्योहार पर लोगों को जल्द ही घर पहुंचाने के लिए रेलवे द्वारा स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है। हालांकि इन सबके बीच परेशानी यही आ रही है कि बदले हालात में एक बार फिर से ट्रेनों की लेट लतीफी शुरू हो गई है। ट्रेनों की देरी से Holi को लेकर अपने राज्य लौट रहे लोग 12-12 घंटे की देरी से पहुंच रहे हैं। इससे मुसाफिर काफी परेशान हो रहे हैं और स्थिति स्पेशल ट्रेनों के अलावा रोजाना आने वाली ट्रेनों के साथ भी यही देखने को मिल रहा है। पटना में आशा कार्यकर्ताओं ने निकाला आक्रोश मार्च। बीते दिन राजधानी पटना में अपने अलग अलग मांगों को लेकर पटना की आशा कार्यकर्ताओं ने अपना आक्रोश मार्च निकाला, जिसके तहत ही राजधानी पटना में आशा कार्यकर्ताओं ने मानदेय में वृद्धि करने और स्वास्थ्य कर्मियों का दर्जा देने की मांग को लेकर विधानसभा के सामने विशाल आक्रोश मार्च निकाला। यह आक्रोश मार्च Bihar राज्य आशा कार्यकर्ता संघ की अध्यक्ष शशि यादव के नेतृत्व में निकाली गई थी, जो गर्दनीबाग धरना स्थल पहुंचकर सभा में तब्दील हो गई। इतना ही नहीं, इस दौरान आशा कार्यकर्ताओं ने यह भी साफ किया है कि अगर उनकी मांगों को नहीं माना गया तो व्यापक आंदोलन किया जाएगा। राष्ट्रीय lok adalat में इतने मामलों का हुआ निपटारा। पटना हाईकोर्ट में शनिवार को राष्ट्रीय lok adalat का आयोजन किया गया। मुकदमों की सुनवाई के लिए कुल सात बेंच गठित किए गए, जिसमें ही Anil Kumar Sinha, justice Prabhat Kumar Singh, justice Parth Sarathi, justice Navneet Kumar Pandey, justice Punendra Singh, justice Satyavrat Verma और जस्टिस राजेश कुमार वर्मा ने अलग अलग बेंच lok adalat से जुड़े मामलों की सुनवाई की। आयोजित हुए lok adalat में पटना हाईकोर्ट ने न्यायिक इतिहास में जजों के साथ बेंच की बड़ी संख्या में महिला अधिवक्ताओं ने भी सुनवाई की, जहां कुल 200 मामलों का निपटारा किया गया। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और Petrol डीजल के क्या है भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव आज 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम अड़तालीस हजार दो सौ पचास रुपए है। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार छह सौ तीस रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सत्तर हजार दो सौ रुपए है। इसके साथ ही राजधानी पटना में Petrol की कीमत एक सौ पांच दशमलव नौ तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम इकतीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम सोलह डिग्री सेल्सियस है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है Chandan Kumar, Santosh Kumar, J K maths Guru, Gautam Kumar, Zeenat Parveen, Rupesh Kumar, Amrita Pritam the art. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार मेट्रो निर्माण की गति से आप संतुष्ट हैं या नहीं? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। पटना की तमाम बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।